नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा battle of Nathu La and Cho La के बारे में। 2020 जून से पहले भारत और china के बीच हुई ये आखिरी बड़ी जंग थी और इस जंग में भारत की जीत हुई थी। लेकिन जब भी भारत चीन के बीच में टकरार की बात आती है तो हम मोस्टली 1962 के वॉर का जिक्र करते हैं और कई बार इस 67 की लड़ाई को भुला दिया जाता है। इसका जिक्र ज़्यादा हिस्ट्री की बुक्स में भी नहीं होता है और इसके पीछे भी कुछ रीजंस हैं, जैसे कि उस वक्त इसे बहुत वाइड पब्लिसिटी नहीं मिल पाई थी। लेकिन आज हम जानेंगे इस बैटल के पीछे रीज़न क्या था, किस जगह पर यह लड़ी गई, क्या वहाँ पर स्ट्रेटेजिक उद्देश्य थे दोनों देशों के और साथ ही साथ इसका अंत किस तरह से हुआ। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, इंस्टाग्राम या फेसबुक पर इन आईडीज़ पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स की अपडेट्स भी आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएंगी। अगर आपको लेक्चर्स के पीडीएफ डाउनलोड करने हैं तो आप इस टेलीग्राम चैनल से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप सिविल सेवा परीक्षा या फिर डिफेंस एग्जाम्स जैसे कि सीडीएस, एनडीए, एफकैट की तैयारी करना चाहते हैं तो StudyIQ के स्मार्ट कोर्सेज की मदद से आप ये काम घर बैठे सुरक्षित वातावरण में अपने मोबाइल फ़ोन पर कर सकते हैं। आपको डाउनलोड करना है StudyIQ ऐप को और इस ऐप पर आपको विभिन्न स्मार्ट कोर्सेज देखने को मिलेंगे और स्मार्ट कोर्स में केवल एक वीडियो लेक्चर नहीं है, उसके अलावा भी अन्य कई फीचर्स हैं जो आपको ऐप देखने पर, एक्सप्लोर करने पर समझ में आएंगे। तो जल्द से जल्द इस ऐप को डाउनलोड कीजिए और इन सभी कोर्सेज पर ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है, तो आसान किश्तों में आप कोर्सेज का पेमेंट कर सकते हैं। 1967 में नाथुला और चोला, जो sikkim में दो पास हैं, दर्रे हैं, वहां पर यह लड़ाई लड़ी गई थी। इसे कई लोग क्लैशेस भी कहते हैं, कई हिस्टोरियंस इसे क्लैश कहते हैं क्योंकि ये केवल कुछ दिन की लड़ाई थी। हालांकि ये कुछ दिन की थी बट बहुत ही इंटेंस बैटल थी। दूसरी ओर कुछ इसे सेकंड सीनो इंडियन वॉर यानी दूसरा भारत चीन युद्ध भी नाम देते हैं। कुल मिलाकर ये लड़ाई कुछ दिन के लिए लड़ी गई थी। नाथुला में लड़ाई 4 दिन की थी, चोला में केवल एक दिन की, लेकिन यहाँ पर दोनों जगह भारत की डिसाइसिव विक्ट्री थी, जीत हुई थी। हाल ही में गलवान वैली में जो भारत china के बीच में टकरार हुई है, उससे पहले आखिरी बार दोनों देशों के बीच में लड़ाई यही वाली थी। तो ये लड़ाई एग्जैक्टली लड़ी गई थी किस डेट को? नाथुला में 11 से 14 सितंबर 1967 और चोला में 1 अक्टूबर को, केवल एक दिन की ये लड़ाई थी। ये दोनों पासेस कहाँ पर स्थित हैं, आइए मैप में देखते हैं। भारत में sikkim की जो बाउंड्री है वो china से लगती हुई है। china में ऑटोनॉमस रीजन है टिबेट का, जिसका कैपिटल है लासा। तो ये जो sikkim के थ्रू लासा जाने का रास्ता है, ये एक पुराना इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है और ट्रेड रूट में हिमालय पर्वतों को क्रॉस करने के लिए कई जगह पर पासेस थे, यानी दर्रे थे, जहां से आसानी से पहाड़ों को क्रॉस किया जा सकता है। इसके अलावा पहाड़ों को क्रॉस करना कहीं पॉसिबल नहीं होता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पासेस हैं जिनकी लोकेशन यहाँ पर समझ लीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये है नाथुला, ये है उससे कुछ ही दक्षिण में स्थित जलेपला जिसका जिक्र आएगा, और नाथुला से ही कुछ किलोमीटर उत्तर में स्थित है यहाँ पर कहीं चोला, काफी नजदीक है, हार्डली 6 या 7 किलोमीटर उत्तर में स्थित है। और जलेपला से कुछ किलोमीटर अगर हम दक्षिण में आएंगे तो कुछ इस जगह पर स्थित है डोकाला, जहां पर डोकलाम क्राइसिस हुआ था 3 साल पहले 2017 में।
ये तिब्बत का चुंबी वैली इलाका है, तो ये सारे पासेस sikkim को चुंबी वैली से जोड़ते हैं और चुंबी वैली से ही आगे होते हुए रास्ता जाता है लासा की तरफ, जो लासा क्या है, तिब्बत का कैपिटल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन देशों की बाउंड्री बिल्कुल नजदीक है। भूटान यहाँ पर है, बीच में एक वेज शेप में चुंबी वैली है तिब्बत की, और यहाँ पर है भारत का sikkim. ऐतिहासिक तौर पर भारत के जो भी साम्राज्य रहे हैं और दूसरी ओर तिब्बत का जो एम्पायर रहा है या फिर बाद में china रहा है, उनके बीच में बाउंड्रीज क्लियरली मार्क्ड नहीं थी, क्योंकि हिमालय एक बहुत बड़ा नेचुरल बैरियर है दोनों के बीच में, दोनों देशों के बीच में, और इसी को एक बाउंड्री मान लिया जाता था, लेकिन इसमें कोई फिक्स पोजीशन नहीं मानी गई कि ये बाउंड्री है, लाइन है। पहली बार बाउंड्री लाइन को परफेक्टली डीमार्केट करने का काम किया गया था अंग्रेजों के समय। तो ब्रिटिश टाइम पीरियड में 1914 में शिमला में कॉन्फ्रेंस करी गई तिब्बत और ब्रिटिश इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स के बीच में, और वहां पर यह तय किया गया कि यहां पर उत्तर पूर्व में जो हिमालय की क्रेस्ट लाइन है, यानी कि जो हिमालय पर्वतों की, ग्रेट हिमालय की जो हाईएस्ट पॉइंट है, उसको हम बॉर्डर मान लेंगे। तो अगर आप यहाँ पर ये लाइन देखेंगे, ये जो सफेद लाइन आपको नजर आ रही है, ये सबसे ऊंचे पहाड़ है, यहाँ पर बर्फ जमी हुई है, तो आप देखेंगे आज भी यही बाउंड्री है। तो इसी मैकमेहोन लाइन को हम बॉर्डर मानते हैं। और यहाँ sikkim में भी आप ध्यान दीजिएगा, जो आज की इंटरनेशनल बाउंड्री है वो बिल्कुल क्रेस्ट लाइन है पर्वतों की, तो ये जो हाईएस्ट माउंटेन्स हैं इसी को फॉलो करती है आज हमारी international boundary. Exam point of view से आपको चार पासेस की लोकेशन पता होनी चाहिए, नॉर्थ टू साउथ, कौन सा उत्तर में है कौन सा दक्षिण में है। तो सबसे उत्तर में है यहाँ पर चोला, लिख लीजिए, इस मैप में मार्क नहीं है। चोला के बाद है नाथुला, फिर है जेलेपला और बातांगला, और फिर है डोकाला। तो बातांगला को छोड़कर बाकी चारों आपसे पूछने की पूरी संभावना है, क्योंकि अब ये न्यूज में आ चुके हैं बहुत बार। सदियों से ये पासेस ट्रेड रूट का हिस्सा रहे हैं। पुराना सिल्क रूट यहीं से होकर जाता था, तो गैंगटॉक या फिर बंगाल से जो तिब्बत जाने का रास्ता है वो मोस्टली जेलेपला और नाथुला से होकर जाता था। ये पुराने ट्रेडिंग पोस्ट है। मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो नाथुला और जेलेपला दोनों में भारत को टैक्टिकल एडवांटेज था, क्योंकि यहां पर जो ऊंचाइयों पर पॉइंट्स हैं वहां पर हमारी पोस्ट है, तो वहां से ऑब्जर्वेशन किया जा सकता है china का, china की पोस्ट का, और उन पर फायरिंग करी जा सकती है। तो ये टैक्टिकल एडवांटेज युद्ध में बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, हार और जीत के बीच का फर्क बन सकता है। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद नाथुला से ट्रेड पूरी तरह से बंद कर दिया गया था, तो तिब्बत और sikkim के बीच में जो हिस्टोरिकल ट्रेड रूट है वो बंद था। 2006 में जाकर उसे फाइनली खोला गया, क्योंकि 2003 में हमारे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने चीन की यात्रा करी थी, उसके बाद संबंध थोड़े से सुधरे थे, तो फिर इस पोस्ट को फिर से खोल दिया गया था लोकल ट्रेड के लिए। अब हम आते हैं सन उन्नीस सौ सड़सठ में, तो उस समय की क्या परिस्थिति थी उसको एक बार समझिए। पाँच साल पहले ही 1962 में भारत china से लड़ाई में बुरी तरह हारा था, और ये भारत के लिए ना केवल एक मिलिट्री डिफीट थी बल्कि एक साइकोलॉजिकल डिफीट भी थी। लेकिन उसके बाद हमने अपनी आर्मीज की कैपेबिलिटी को बढ़ाना शुरू किया और 1965 में भारत पाकिस्तान के युद्ध में भारत की जीत हुई। लेकिन भारत की जो ये इंक्रीज मिलिट्री कैपेसिटी थी ये china के विरुद्ध टिकेगी या नहीं, ये हमें मालूम नहीं था।
1960 के दशक में चुंबी वैली के कंट्रोल को लेकर भी दोनों देशों के बीच में एक कंपटीशन सा चल रहा था जो आज भी जारी है। 2017 का डोकलाम क्राइसिस इसका एक जीता जागता नमूना है। बेसिकली ये चुंबी वैली है और जो देश यहाँ पर डोमिनेटिंग पोजीशंस पर होगा उसको युद्ध के समय बहुत फायदा मिलेगा। तो ये आज भी लड़ाई इसी बात की है कि बेटर पोजीशंस पे, अच्छे वेंटेज वाले पोजीशंस पे कौन सी आर्मी का कब्जा बना रहे। अगर china की अंदरूनी परिस्थितियों की बात करें तो china ने कुछ ही महीनों पहले अपना पहला हाइड्रोजन बॉम्ब टेस्ट किया था। तो china ने दुनिया को और भारत को ये बता दिया था कि हम एक वेल एस्टैब्लिश्ड न्यूक्लियर पावर हैं who has the capability of hydrogen bomb as well. लेकिन china में उस वक्त कल्चरल रेवोल्यूशन चल रहा था, तो माओ ने कल्चरल रेवोल्यूशन की शुरुआत करी थी। अब ये क्या होता है इसके बारे में एक अलग वीडियो बना हुआ है स्टडी आईक्यू पे, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। कुल मिलाकर इस समय china में थोड़ा सा उथल पुथल था कल्चरल रेवोल्यूशन के कारण, और जब भी इस तरह की परिस्थितियां china में देखी गई है, जब अंदरूनी परिस्थितियां ठीक नहीं है, तो china एक्सटर्नल अपने नेबर्स के खिलाफ बहुत एग्रेसिव हो जाता है। ये china का हमेशा का इतिहास रहा है, तो इस इंसिडेंट को भी थोड़ा सा उस लेंस से देखने की आवश्यकता है। अब इस लड़ाई की शुरुआत कैसे हुई थी, तो देखिए मुद्दा बॉर्डर को लेकर ही था कि बॉर्डर लाइन कहाँ पर है। भारत मैकमहोन लाइन को अपना ऑफिशियल बॉर्डर मानता है। मैकमहोन लाइन क्या कहती है कि जो क्रेस्ट ऑफ हिमालय है, यानी कि चोटियों की जो सबसे टॉप मोस्ट लाइन है, ये क्रेस्ट कहा जाता है, ये बॉर्डर रहेगा। लेकिन china इसे मानने से इनकार करता है। मोर और लेस china इसको स्वीकार कर रहा है, लेकिन ऑफिशियली china कभी नहीं कहता कि मैकमहोन लाइन इंटरनेशनल बाउंड्री है। अब इस क्रेस्ट लाइन को मैप पर तो आसानी से मार्क किया जा सकता है, लेकिन ग्राउंड लेवल पर हकीकत यह है कि इसमें कई ऐसे स्थान है जहां पर क्रेस्ट लाइन क्लियरली डिफाइंड नहीं होती है। कई ऐसे वेंटेज पॉइंट है, यानी कि जो अच्छा स्थान हो सकता है जहां से दूसरे की टेरिटरी में आप देख सकते हैं, पूरी नज़र रख सकते हैं, ऐसे पॉइंट्स को लेकर दोनों सेनाओं के बीच में हमेशा टकरार बनी रहती है। क्योंकि देखिए ये जो बॉर्डर है ये कोई यहाँ पर तारबंदी तो हो नहीं रखी है कि इसके आगे china नहीं आ सकता, इसके आगे भारत के सैनिक नहीं जा सकते, नहीं, यहाँ पर पहाड़ नॉर्मल ऐसे ही हैं, बस भारत के सैनिक और china के सैनिक पेट्रोलिंग करते रहते हैं, यानी इस तरह के गश्त करते रहते हैं अपना एरिया डिफाइन करने के लिए। लेकिन होता क्या है कि ये जो क्रेस्ट लाइन है ना, इसको लेकर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। तो हो सकता है कि भारत मानता हो ये क्रेस्ट लाइन है, लेकिन china कह रहा है कि ये क्रेस्ट लाइन है। अब भारत के सैनिक जब इस एरिया में पेट्रोलिंग करने जाएंगे तो china की ओर से इस पर आपत्ति उठाई जाएगी और वाइसे वर्सा भी ट्रू है। तो जो परिस्थिति इस वक्त हो रखी है लद्दाख में, कुछ वैसी परिस्थितियां उस समय थी, ऑलमोस्ट सेम सिचुएशन है। दोनों देशों की जो पेट्रोल्स हैं, यानी जो पैदल गश्त करने वाले सैनिक हैं, वो आमने सामने हो जाते थे और उन दोनों के बीच में लड़ाई हो जाती थी। This was quite common even before 1967। तो इन पेट्रोल पार्टीज के बीच में होने वाली डेली टकरार को रोकने के लिए भारत ने यह तय किया कि एटलीस्ट Nathu La जैसे इंपॉर्टेंट एरिया में एक फिजिकल बैरियर होना चाहिए, एक क्लियरली डीमार्केटेड तारबंदी होनी चाहिए जो बताए कि इसके आगे china के सैनिक नहीं आएंगे और इसके आगे भारत के सैनिक भी नहीं जाएंगे। तो ये तारबंदी बनाने का डिसीजन लिया गया भारत के द्वारा Nathu La, चोला जैसे स्ट्रेटेजिक एरियाज में, और उसके लिए भारत ने काम शुरू कर दिया 1967 के अगस्त के महीने में। लेकिन china को ये बिल्कुल भी रास नहीं आया। अब आगे बढ़ने से पहले मैं उस समय की मिलिट्री लीडरशिप के बारे में एक ब्रीफली आपको अवगत कराना चाहता हूँ। तीन इंपॉर्टेंट मिलिट्री कमांडर्स थे इस युद्ध के समय।
मेजर जनरल सगत सिंह राठौड़ ये थे जीओसी सेवनटीन माउंटेन डिवीजन के sikkim में, Nathu La इन्हीं के अंडर में था। उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा ये थे जीओसी 33 कोर, ये भी sikkim वाले रीजन में कमांडिंग ऑफिसर थे और ईस्टर्न आर्मी के ओवरऑल कमांडर थे सैम माणेकशॉ। और ये तीनों ही ऑफिसर्स 1971 के युद्ध में भी हीरो थे। Sagat Singh Rathore was the officer who captured Dhaka. Jagjit Singh Arora का नाम आपको याद होगा, जो ये फेमस फोटोग्राफ है पाकिस्तान के जनरल ए के नियाजी से सरेंडर साइन कराते हुए, दिस इज जगजीत सिंह अरोड़ा और ये है जनरल सगत सिंह। तो इस युद्ध के बारे में सगत सिंह ने अपनी बायोग्राफी में काफ़ी डिटेल में बताया है और मोस्ट ऑफ द अकाउंट्स जो इस लड़ाई के बारे में हमको मालूम है वो इन्हीं की बायोग्राफी से पता चलते हैं। जनरल सगत सिंह का नाम मैं यहाँ पर इसलिए भी स्पेशली मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि इनके एक निर्णय के कारण युद्ध की कहानी कुछ और हो सकती थी। तो देखिए 1965 में जब भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ था, तब पाकिस्तान को हेल्प करने के लिए china ने नाथुला और जलेपला के पास अपनी आर्मीज बढ़ानी शुरू कर दी, ट्रूप्स को बढ़ाना शुरू कर दिया और भारत को यह अल्टीमेटम दिया कि नाथुला और जलेपला से अपने चौकियों को, अपनी पोस्ट को हटा लो। तो इन दोनों ही पास पर भारत की ऑब्जर्वेशन पोस्ट थी। ऑब्जर्वेशन पोस्ट का मतलब है कि मेनली ये निगरानी के लिए इस्तेमाल करी जाती थी कि दुश्मन का मूवमेंट क्या है, दुश्मन क्या कर रहा है, केवल ये निगरानी रखी जाती थी। यहाँ पर कोई बहुत हेवीली डिफेंडेड पोस्ट नहीं थी कि यहाँ पर भारत की आर्टिलरी गन्स हो या बोफोर्स तोपें रख रखी थी। खैर बोफोर्स तो उस समय थी ही नहीं, बट एक एग्जाम्पल के लिए आपको बता रहा हूँ कि these were not very heavily defended post. तो जो डिविजनल कमांडर होते हैं, यानी कि जो युद्ध में निर्णय लेते हैं, उनको हाई कमांड से यानी हेडक्वार्टर से ये अथॉरिटी थी कि अगर कल को स्थिति खराब होती है तो आपके पास ये परमिशन है कि आप नाथुला और जलेपला से अपनी ऑब्जर्वेशन पोस्ट को पीछे खींच सकते हैं। You can fall back to the main defences, यानी कि आप चार पाँच किलोमीटर पीछे जो बड़ी पोस्ट है वहां पर आप फॉल बैक कर सकते हो। ये अथॉरिटी कमांडर्स को थी। तो हेडक्वार्टर ने 1965 में china की धमकी के बाद अपने डिविजनल कमांडर्स को कहा कि एक काम करो, जलेपला और नाथुला से पोस्ट पीछे ले लो। तो जलेपला था उस वक्त 27 माउंटेन डिवीजन के पास, उन्होंने जलेपला को वेकेट कर दिया और china की फौज ने तुरंत आगे बढ़ते हुए वो पास अपने कब्जे में ले लिया। आज दिन तक जलेपला उन्हीं के पास है। लेकिन जनरल सगत सिंह, जिनकी 17 माउंटेन डिवीजन नाथुला को कंट्रोल कर रही थी, उन्होंने इस ऑर्डर को मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने अपने सीनियर्स के इस ऑर्डर को नकार दिया, बोला कि मैं यहां से पीछे नहीं हटने वाला हूं। और दो साल तक ये उसी जगह पर टिके रहे और इन दो सालों में लगातार china और भारत के सैनिकों के बीच में स्कर्मिशेस वहां पर चलती रही। जनरल सगत सिंह का नाथुला को नहीं छोड़ने का फैसला भारत के भविष्य के लिए निर्णायक साबित हुआ, क्योंकि नाथुला एक ऐसा पास है जहां से ट्रैवल करना काफी आसान है। तो अगर कल को china अटैक करेगा भारत पे वाया sikkim, तो Nathu La will be the preferred route. और नाथुला, डोकलाम, चुंबी वैली, ये सारे ऐसे इलाके हैं जो अगर china यहाँ से आक्रमण करता है तो डायरेक्टली सिलीगुड़ी कॉरिडोर के ऊपर खतरा है। सिलीगुड़ी कॉरिडोर, कॉरिडोर अगर भारत के हाथ से चला जाता है तो हम नॉर्थ ईस्ट से पूरी तरह कट ऑफ हो जाते हैं। इसीलिए ये वाला पूरा इलाका, चाहे वो डोकलाम हो, चाहे वो चुंबी वैली के आसपास के जो पासेस हैं, वहां पर भारत बिल्कुल कोताही नहीं बरत सकता। आपको याद होगा डोकलाम क्राइसिस में भी दो महीने तीन महीने तक वो क्राइसिस चला था, भारत एक इंच पीछे नहीं हटा। फिर से आता हूँ 1967 पे। तो 20 अगस्त उन्नीस को भारत ने ये वायर फेंसिंग का काम शुरू किया नाथुला के पास में। तो नाथुला दर्रे में नॉर्थ और साउथ शोल्डर्स, बेसिकली दर्रे से दोनों तरफ जो हाई हायर पॉइंट्स हैं वहाँ तक हमने फेंसिंग करवाने का काम शुरू किया। लेकिन जैसे ही काम शुरू होता है चाइनीज़ इसको रोकने की पूरी कोशिश करने लगे। अगले 20 दिनों तक लगातार छोटे मोटे स्कफल्स चलते रहे, लड़ाइयाँ चलती रही, लेकिन 10 सितंबर तक गोलीबारी नहीं हुई थी बिल्कुल भी। तो वो चाइनीज़ आकर उसे फेंसिंग को रोकने की कोशिश करते थे, इस तरह से फेंस पर आकर बिल्कुल खड़े हो जाते थे। ये उस समय का फोटो है 1967 के क्लैश के दौरान का। तो इस तरह से डोमिनेट करने की या फिर डराने धमकाने की कोशिशें जारी थी, लेकिन भारत ने फेंसिंग का काम जारी रखा। लेकिन 11 सितंबर को पहली बार गोलीबारी होती है। हुआ ये कि 11 सितंबर को भारत ने जब काम शुरू किया तो again as usual Chinese soldiers आए और उस समय जो लड़ाई हुई वो हाथापाई हुई वो थोड़ी सी बढ़ गई। चाइना की आर्मी टुकड़ियों में एक कॉमिसार नाम का व्यक्ति होता है। Commissar is more like a political person जो आर्मी को लीड करता है, मोराल के लिए होता है और एक तरह से उसको इंग्लिश भी आती थी तो वो कम्युनिकेट भी भारत की फौज से वही करता था। तो इस कॉमिसार का चश्मा नीचे गिर गया, टूट गया और ऐसा माना जाता है कि ये बहुत गुस्सा हो गया क्योंकि he was considered to be a senior political functionary of the communist party. तो कॉमिसार के आदेश पर तुरंत गोलीबारी शुरू कर दी गई। अचानक शुरू हुई इस गोलीबारी में भारत के 60 जवान वीरगति को प्राप्त हुए। इनफैक्ट जो भारत के मेजर लॉसेस थे वो बस कुछ चंद मिनटों में हो चुके थे। उसके बाद आने वाले 3 दिनों तक ये लड़ाई जारी रही और उसके बाद भारत को इतने लॉसेस नहीं हुए। हमारे पास सुपीरियर आर्टिलरी थी। 62 की लड़ाई के बाद भारत ने यहाँ पर आर्टिलरी गन्स को मूव किया था, खच्चरों पर लाद कर आर्टिलरी गन्स को ऊपर पहाड़ों तक पहुंचाया गया था और इस आर्टिलरी ने भारत की आर्मी का बहुत साथ दिया। हमारी आर्टिलरी, मॉर्टर्स और मशीन गन्स ने चाइना की जो आर्मी है उनकी चेक पोस्ट है उनको पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। और याद रखिए नाथुला में चाइना की पोस्ट और भारत की पोस्ट बहुत ही नज़दीक है, बिल्कुल आमने सामने है, केवल कुछ मीटर्स की दूरी पर है। तो चाइना यहाँ पर अपनी पूरी पोस्ट तबाह होने के बाद और बहुत ज़्यादा हैवी लॉसेस के बाद थोड़ा सा पीछे मूव कर गया। हालांकि बॉर्डर आज भी वही है, बॉर्डर हमने इंक्रीज़ नहीं किया है, भारत उसी जगह पर है जहाँ पर वो था। 11 सितंबर को शुरू हुई लड़ाई 14 सितंबर तक लगभग खत्म हो चुकी थी। 15 सितंबर को डेड बॉडीज़ का एक्सचेंज हो गया और उसके साथ पूरी तरह से ये बैटल समाप्त हो जाती है। नाथुला आज भी भारत के कंट्रोल में है और जलेपला जहां से हम पीछे हट गए थे वो आज भी चाइना के पास है। अब इस क्लैश के कुछ ही दिन बाद 1 अक्टूबर को चोला नाम के दर्रे पर फिर से लड़ाई होती है। ये नाथुला से केवल कुछ ही किलोमीटर उत्तर में स्थित है, हार्डली 7-8 किलोमीटर उत्तर में होगा। तो चोला में भी अगेन सेम होता है, वहां पर फेंसिंग का काम करने की कोशिश करी जा रही थी तो चाइना की ओर से गोलीबारी शुरू हुई, भारत ने मुंह तोड़ जवाब दिया और यहाँ पर तो चाइना की आर्मी 3 किलोमीटर पीछे धकेल दी गई। तो जो उनकी ओरिजिनल पोजीशन थी उससे 3 किलोमीटर पीछे चाइना को हमने धकेल दिया चोला में। तो इसीलिए इसे कई बार नाथुला और चोला बैटल कहा जाता है, लेकिन जो मेजर लड़ाई है वो नाथुला में हुई थी। हमारे भी जो मेजर लॉसेस हैं वो नाथुला में ही हुए थे। भारत के जो ऑफिशियल फिगर्स हैं वो हैं 88 किल्ड, 163 वुंडेड और भारत कहता है कि चाइना के 340 जवानों को मार दिया गया, 450 वुंडेड हैं। china अपनी तरफ से ये कहता है कि हमने भारत के 600 जवान मारे, जो कि पूरी तरह से प्रोपेगेंडा है। china के अंदर कोई इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन नहीं होता है न्यूज़ का, और china अपने खुद के फिगर्स तो हैं वो कभी रिलीज़ नहीं करता है। एक बार उन्होंने, उनके किसी सीनियर लीडर ने कहा था शायद 35 या 32 सैनिक मारे गए थे, बट डेफिनेटली ये फिगर्स बिलीवेबल नहीं है। china इस लड़ाई के बारे में कभी जिक्र नहीं करता है और इसी से हमें ये पता चल जाता है कि वहाँ पर उन्होंने बहुत बुरी तरह से हार का मुंह देखा था और यही रीज़न है कि वो इसको कभी भी डिस्कस नहीं करना चाहते, ना ही इंटरनेशनल फोरम में कभी उसको इस बात को उठाते हैं। तो इस लड़ाई का भारत पर इम्पैक्ट क्या हुआ? सबसे मेजर इम्पैक्ट इस लड़ाई का था भारत की साइकोलॉजी पे। तो देखिए, भारत की मिलिट्री और पॉलिटिकल दोनों लीडरशिप उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद थोड़ी सी कमज़ोर महसूस हुई थी दुनिया के सामने। सबको लगा था कि भारत के पास वो मादा नहीं है कि वो china से टक्कर ले सके, और china पहले कोरियन वॉर में यूएस को एक तरह से रोक चुका था और भारत के खिलाफ भी उसने एग्रेशन दिखाया, तो china का लोहा मन चुका था पूरे एशिया में। लेकिन इस 67 की कुछ दिन की लड़ाई ने भारत में ये कॉन्फिडेंस जगा दिया कि china को रोका जा सकता है, china इनविंसिबल नहीं है, china को हराना पॉसिबल है। तो ये भारत की आर्मी के लिए और ओवरऑल भारत की पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए भी एक बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल बूस्ट था। Nathu La में जीत का फायदा हमें 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध में भी मिला, क्योंकि जब हमने ईस्ट पाकिस्तान पे अटैक किया था तो यहां से अगर china चाहता तो अटैक करके भारत की फौज को रोक सकता था, लेकिन china ने 1971 में पाकिस्तान की मदद करने के लिए कोई कदम नहीं उठाया, किसी तरह का प्रेशर नहीं बनाया, 1965 की तरह कोई अल्टीमेटम नहीं दिया। उसके पीछे रीज़न यही है कि china को समझ में आ गया था कि भारत को यहाँ पर हराना इतना आसान नहीं है, भारत की कैपेबिलिटी china को मैच करती है। और यह हमें बहुत बड़ा फायदा रहा था 1971 में कि china की तरफ से कोई भी प्रेशर नहीं था, वरना हमें शायद दोनों फ्रंट्स पर लड़ाई लड़नी पड़ जाती। Nathu La की लड़ाई के दौरान जो भारत के आर्मी जनरल्स थे उन्होंने आगे जाकर 1971 के युद्ध के दौरान भी बहुत ही शानदार प्रदर्शन किया and they were all heroes of the 1971 victory. जाते जाते आप सभी से एक कोट शेयर करना चाहता हूँ। मुझे याद नहीं है मैंने ये कहाँ पर पढ़ा था या फिर ये किसका कोट है, अगर आप जानते हो तो कमेंट में प्लीज़ मुझे भी बताइएगा, लेकिन ये लाइन मुझे हमेशा याद रहेगी। Peace is achieved when you have parity. शांति तभी अचीव करी जा सकती है, दो देशों या दो पार्टीज के बीच में शांति तभी हो सकती है जब दोनों बराबरी के हों, दोनों में इक्वालिटी हो, पैरिटी हो। और आज china भारत के साथ बातचीत के लिए तैयार हो जाता है कुछ ही दिनों में, क्योंकि दोनों देशों की आर्मीज ऑलमोस्ट बराबर हैं, मैच्ड हैं। हाँ, इकोनॉमी वाइज हम आज china से पीछे हैं, बस यहीं पर हम मात खा रहे हैं, हमारी जीडीपी उनके जितनी बड़ी नहीं है, तो इकोनॉमिकली भारत उतना स्ट्रांग नहीं है जितना china है, बट मिलिट्री टर्म्स में I would say India is at par with China. और यही रीज़न है कि china बहुत बड़े युद्ध का खतरा मोल नहीं ले सकता है। मैं अभी भी यही उम्मीद रख रहा हूँ कि भारत और china शांति से इस तकरार को सुलझा लेंगे, कोई बहुत बड़ा युद्ध नहीं होगा, क्योंकि युद्ध इस वक्त china भी अफोर्ड नहीं कर सकता है। Thank you very much for watching this, have a great day.